Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ 24 नवंबर 2020 की रात को निवार साइक्लोन हिट करेगा इंडिया को। यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो इस तरीके से साइक्लोन अभी फॉर्म हो रहा है। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ करीब चार या पाँच बजे के आसपास ऑन ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर। और यहाँ पे आप देखेंगे ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे ये साइक्लोन फॉर्म हो रहा है। ये सैटेलाइट डेटा है। विंड्स आप देखेंगे किस तरीके से इसकी इर्द गिर्द फॉर्म हो रही है। और अभी के लिए Tamil Nadu और Puducherry की बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट्स में लगातार बारिश हो रही है। और यहाँ पर आप देख पाओगे इसरो की सैटेलाइट्स का डेटा है मॉस्टैक। मॉस्टैक मतलब के meteorological and oceanographic satellite data archival centre. और फुल स्क्रीन पे यहाँ पे आप देख पाओगे कि हमारे प्यारे भारत में ये जो साइक्लोन है ये डैमेज करने वाला है आने वाले कुछ घंटों में। और I hope you guys don't really mind, मगर एक सेकंड मैं यहाँ पे लगाऊंगा इसरो को thank करने के लिए, because of ISRO satellites हम आज के समय हज़ारों लोगों को बचा पा रहे हैं। We are able to evacuate. हमें पता है कि साइक्लोन कब हिट करेगा, अर्ली वार्निंग सिस्टम हम डेवलप कर चुके हैं। सो thanks to ISRO यहाँ पे काफ़ी मैं कहूँगा डैमेज uh, कम होगा, जितना हो सकता रहा उससे काफ़ी कम होगा। और बाय the way ISRO के अलावा इंटरनेशनल सैटेलाइट्स भी इस पर नज़र रख रही हैं आज के समय। फॉर एग्जांपल यूएसए का जो जॉइंट टाइफून वार्निंग सेंटर है जो आज के समय बेस्ड है हवाई में। हवाई आपको पता होगा कि पैसिफिक ओशन में एक टापू है, यहाँ पे ये है हवाई। इन्होंने भी यहाँ पे बताया है कि निवार हिट करेगा इंडिया को ऑन ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ। और गति जो साइक्लोन है ये ऑलरेडी हिट कर चुका है यमन और सोमालिया को। यहाँ पे आप देखेंगे ये गति साइक्लोन, इसकी वजह से करीब आठ से लेकर नौ लोग यहाँ पे मारे गए हैं, मिलियंस का नुकसान हुआ है इन टर्म्स ऑफ प्रॉपर्टी। और सोमालिया आपको दिखेगा यहाँ पर, और ये जो देश है ये है यमन। और देखिए निवार साइक्लोन का मेन कंसर्न ये है कि ये एक वेरी सीवियर साइक्लोन में कन्वर्ट ना हो जाए। अगर वो हो जाता है तो ये काफ़ी लॉस पहुंचा सकता है Puducherry और Tamil Nadu को। लोग समझ रहे हैं कि यहाँ पर बस Tamil Nadu का ही डैमेज होगा, लोग Puducherry को भूल जाते हैं। It is a very important union territory. और यहाँ पे आप देखेंगे स्टेटमेंट है by our prime minister, spoke to Tamil Nadu CM, Puducherry CM regarding the situation in the wake of cyclone Nivar. Centre पूरा सपोर्ट करेगा। प्राइम मिनिस्टर खुद कह रहे हैं I pray for the safety and wellbeing of those living in the affected area. और I am sure all of us will pray for the people in Puducherry and Tamil Nadu. और सिंस यहाँ पे हम Puducherry की बात कर रहे हैं, एक क्वेश्चन भी मैं आपसे पूछूंगा regarding Puducherry. Puducherry union territory इनमें से किस स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती? आपके सामने ऑप्शंस हैं Tamil Nadu, आंध्र प्रदेश, केरला या फिर तेलंगाना। नीचे कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं इसका आंसर। सही आंसर मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वीडियो के एंड में। और बाय the way आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो लाइव क्लासेस वाला जो कोर्स है Unacademy का, ये आप परचेज कर सकते हैं फ्रॉम Unacademy's ऐप या फिर वेबसाइट। सीधा आपको जाना है वेबसाइट पर, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए UPSC, आईआईटी, जिस भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। हर एग्जाम को यहाँ पे प्रॉपरली कवर किया गया है। अब फॉर एग्जाम्पल आपने क्लिक किया UPSC पर, click on get subscription. Iconic course मैं कहूँगा काफ़ी सुपीरियर है क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस, एक पर्सनल कोच, स्टडी प्लानर, ताकि ऐसा नहीं है कि लाइव क्लासेस चल रही हैं आपको पीडीएफ मिल चुकी है, आपके पास क्विज भी है मगर you are not motivated, एक टाइम के बाद आप कोर्स फॉलो नहीं कर रहे, यहाँ पे आपको मिलेगी प्रॉपर मोटिवेशन गाइडेंस ताकि आप प्रॉपरली पूरे साल इस कोर्स को फॉलो करें and attempt UPSC 2021 with knowledge and confidence. और यहाँ पे जो प्राइस है 69,500 इन द फ्यूचर बढ़ने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं iconic prices will be increase soon. अभी भी ये प्राइस पे मत कर देना, यहाँ पर नीचे कोड डालो PD10 और सीधा आप सेव कर सकते हैं यहाँ पे seven thousand rupees and you can start preparing for UPSC 2021। Now अगर हम बात करें Cyclone Nivar की, तो ये आज के समय इंटेंसिफाई हो रहा है इनटू ए साइक्लोनिक स्टॉर्म। इसका मतलब ये है, देखो पहले ये था एक डिप्रेशन, डिप्रेशन यहाँ पे साइकोलॉजिकल डिप्रेशन नहीं होता, डिप्रेशन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इन क्लाइमेट टर्म्स। तो अगर जो यहाँ पे विंड्स की स्पीड है ये रहती है अराउंड आप कह सकते हैं 31 टू 49 किलोमीटर्स पर आवर, तो हम कहेंगे it is a depression. Speed बढ़ती है, ये पहुंचती है to around 49 to 61 kilometres per hour, हम कहेंगे डीप डिप्रेशन। उसके बाद स्टार्ट होता है साइक्लोनिक स्टॉर्म। फिर इसकी देखिए तीव्रता होती है, साइक्लोनिक स्टॉर्म किस टाइप का है, सिवियर है, वेरी सिवियर है। अगर मान लीजिए जो विंड की स्पीड है ये 119 से 153 के बीच में है तो ये मिनिमल डैमेज करेगा। जो कैटेगरी 2 का होता है, मतलब कि 154 से लेकर 177 किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड है ये मॉडरेट डैमेज करेगा। और जैसे जैसे विंड की स्पीड बढ़ती जाएगी ये और ज़्यादा डैमेज करेगा और कई घरों को भी ये डैमेज कर सकता है। ना प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये है कि जब मैं वीडियो बना रहा था उसी वक्त इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट की एक ट्वीट आई और इन्होंने ये कहा कि जो Cyclone Nivar है ये जब Tamil Nadu Puducherry के कोस्ट को क्रॉस करेगा ऑन ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर, आज नहीं कल ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर, तो ये दो रीजन में डैमेज कर सकता है क्योंकि वहां पर ये गुजरेगा as a very severe cyclonic storm. ये कहा है आईएमडी ने। सो, आप लोग अगर Tamil Nadu में हैं, पुडुचेरी में हैं, I request all of you to follow government guidelines, adventurism मत करिएगा, प्लीज स्टे सेफ, क्योंकि वेरी सीवियर साइक्लोन जो होता है वहां पर स्पीड आपको मिल सकती है between 118 kilometres per hour to 221 kilometres per hour. तो अगर ये स्टॉर्म बहुत स्ट्रांग हो गया तो हम यहाँ पे मॉडरेट से लेकर एक्सटेंसिव डैमेज भी दे सकते हैं। I hope that never happens. Now 2020 की अगर हम बात करें तो दो मेजर साइक्लोन्स ने इससे पहले भी इंडिया को हिट किया है। एक का नाम है अम्फान और दूसरा है निसार्गा। अम्फान तो आपको याद होगा, ये था एक super cyclonic storm with wind speeds of up to 240 kilometres per hour और इसने श्रीलंका, इंडिया और भूटान, जी हाँ भूटान और बांग्लादेश को भी डैमेज किया और टोटल जो इसने डैमेज पहुंचाया है इन सब कंट्रीज को मिलाकर it is 13.6 billion US dollars. जो निसार्गा था इसने हिट किया था महाराष्ट्र और गोवा को और इसने डैमेज पहुंचाया था 803 मिलियन डॉलर्स का। और अगर हम Tamil Nadu की बात करें तो देखिए Tamil Nadu को किसी मेजर साइक्लोन ने हिट नहीं किया सिंस द ईयर 2018। उस वक्त आपको याद होगा एक साइक्लोन ने हिट किया था Tamil Nadu को, इसका नाम था साइक्लोन गाजा। ये था एक वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म और जब इस साइक्लोन ने हिट किया था Tamil Nadu को, आप कह सकते हैं 50 से ऊपर लोगों की मौत हुई थी और मैसिव डैमेज हुआ था Tamil Nadu का। और इस स्टॉर्म के बाद Tamil Nadu की सरकार ने सेंट्रल गवर्नमेंट को कहा कि हमको पैकेज चाहिए 15,000 करोड़ का, क्योंकि साइक्लोन ने हैवीली डैमेज किया है हमारी स्टेट को। नाउ जो ये नाम है यहाँ पर निवार, गाजा, ये सब नाम कहाँ से आते हैं? देखिए ये सब नाम दिए जाते हैं based on World Meteorological Organisations guidelines. By the way जो डब्ल्यू एम ओ है इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे जनेवा स्विट्जरलैंड में, ये इसका यहाँ पर लोगो है। और इनकी गाइडलाइंस के हिसाब से ये बताया गया है कि जो नॉर्थ इंडियन ओशन है, नॉर्थ इंडिया की बात नहीं कर रहे, इंडियन ओशन तो बहुत बड़ा है, आप साउथ की तरफ जाओगे अंटार्कटिका आ जाएगा और कंट्रीज आ जाएंगी। जो नॉर्दर्न इंडियन ओशन है जहाँ पे Bay of Bengal, Arabian Sea आपको मिलेगा, यहाँ पर जो भी साइक्लोन्स फॉर्म होंगे इनका नाम दिया जाएगा 13 मेंबर्स द्वारा जो इस रीजन में आपको मिलेंगे। ये 13 मेंबर्स हैं Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka और थाईलैंड। 2018 में इस ग्रुप में 5 और कंट्रीज ऐड हो गई थी, मतलब कि टोटल आज भी 13 थी। 2018 से पहले ये थी 8, फिर 5 यहाँ पे और ऐड हो गई। ये है Iran, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन। और अब जो ये 13 कंट्रीज हैं ये हर बार जो भी कोई साइक्लोन आता है उसका नाम देते हैं बारी बारी से। फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली जो 169 साइक्लोन्स आए हैं, इन साइक्लोन्स को नाम प्रोवाइड किए हैं हर कंट्री ने, और हर कंट्री ने इंडिविजुअली 13 साइक्लोन्स को नाम दिया है। सो जो निसार्गा साइक्लोन था जिसने हिट किया था महाराष्ट्र को, इसका नाम दिया था बांग्लादेश ने। गति साइक्लोन नाम दिया था इंडिया ने, और निवार साइक्लोन जो है ये नाम आया है ईरान की तरफ से। और जो अम्फन साइक्लोन था ये नाम दिया था थाईलैंड ने। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से प्लीज ये याद रख लेना कि इस टाइप के जो स्टॉर्म्स हैं अगर आते हैं यहाँ पर, अ, इंडियन ओशन के आसपास या फिर इवन साउथ अटलांटिक में, ये जो ओशन है ये है Atlantic Ocean between USA and Europe, आप कह सकते हैं अफ्रीका भी। यहाँ का जो सदर्न पार्ट है यहाँ पे अगर मान लो इस टाइप का स्टॉर्म आता है तो इसको हम कहेंगे साइक्लोन, यहाँ पर भी आता है हम कहेंगे साइक्लोन, ऑस्ट्रेलिया के आसपास आता है उसको भी हम कहेंगे साइक्लोन। मगर जो नॉर्थ अटलांटिक है वहां पे इस टाइप के स्टॉर्म को कहते हैं हरिकेन, और इवन नॉर्थ पैसिफिक में इस टाइप के स्टॉर्म को कहते हैं हरिकेन, और साउथ पैसिफिक में इसको कहते हैं साइक्लोन। और अगर ये स्टॉर्म शुरू होता है यहाँ पर नियर जापान, ये भी पैसिफिक का ही एरिया है मगर ये है थोड़ा सा ईस्टर्न पैसिफिक, तो इसको हम यहाँ पर कहेंगे टाइफून। और फाइनली यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगा उन इसरो सैटेलाइट्स का जिनकी वजह से आज के समय हमको जानकारी मिल रही है इन स्टॉर्म्स के बारे में। एक तो है स्कैटसैट 1, ये लॉन्च हुई थी 2016 में, और फिर है यहाँ पर ओशन सैट 2, ये बहुत टाइम पहले लॉन्च हुई थी बिफोर 2010, और इवन दो आज के समय इसके बहुत सारे जो फंक्शंस हैं, अ, डिसफंक्शनल हो चुके हैं, मगर रिसेंट जो एक साइक्लोन आया था साइक्लोन फाइलिन, इसे प्रॉपर तरीके से प्रेडिक्ट किया गया था thanks to ocean sat 2। और बहुत ही जल्द 2020 के अंत में या फिर हो सकता है कि 2021 की शुरुआत में हम ओशन सैट 3 भी लॉन्च करेंगे। और यहाँ पे कॉपरेशन होगी फ्रांस की। फ्रांस चाहता है कि एर्गोस फोर इंस्ट्रूमेंट भी इंस्टॉल किया जाए ओशन सैट थ्री में। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि which of the following states does not share a border with the union territory of Puducherry. तो यहाँ पर सही आंसर है डी, तेलंगाना। जी हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी ये इसके चार अनकनेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं और एक तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स आपको मिलेंगे यहाँ पर Tamil Nadu में, फिर यहाँ पे आंध्र प्रदेश में भी हैं, फिर यहाँ पर केरला में भी हैं, ठीक है। तेलंगाना आपको यहाँ पर मिलेगा, तेलंगाना का यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है when it comes to land border with Puducherry. So इसी के साथ वीडियो करते हैं समाप्त। Thank you for listening, pray for the people in Tamil Nadu, stay safe, God bless you all.